Hello friends, welcome to my new blog Jaipur Amer का किला। तो गाइस आज हम जयपुर के आमेर के किले पर जाएँगे देखने के लिए। सो गाइस अभी सुबह का टाइम है छः बजा है तो अभी हम नाश्ते के लिए रेडी हैं और नाश्ता हम बना चुके हैं। सबको नाश्ता कराकर घर से ही ले जाएँगे। हम सब भी साथ में नाश्ता कर कर जाएँगे और बच्चे अभी मॉर्निंग में जाग चुके हैं। यहाँ पर सुबह बहुत अच्छी हो रही है और अच्छा नज़ारा है। ये सब अभी बेड में से उठे हैं और अभी और सब लोग अच्छा खुश हैं और अब मैंने लगा दिया है यहाँ पर चाय और नाश्ता। मैं इन सबको चाय नाश्ता करा लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, अब हम हो गए हैं तैयार आमेर के किला देखने के लिए। तो हम सब निकल रहे हैं। यहाँ हम सब तैयार हो चुके हैं, अच्छे से रेडी हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, बच्चों को बहुत खुशी है कि आज हम घूमने के लिए जा रहे हैं, निकल रहे हैं। और नेक्स्ट पीछे हम घूमने के लिए निकले थे कल भी। और आज हमारा प्रोग्राम है आमेर का किला। तो आमेर के किला देखने के लिए हम सब तैयार हो चुके हैं और निकलने निकलने वाले हैं। तो मितांश तो बहुत चहचहा रहा है और और छोटी सिस्टर है कि थोड़ा भी काम थोड़ा नहीं निपटाए तो वो और हम निकल चुके हैं और चल दिए हैं और यूनिवर्सिटी से हम निकल चुके हैं। और देखते हैं रास्ते में आ, क्या चीज़ लें क्या चीज़ नहीं लें किससे जाएँ। तो अभी निकलते हैं नेक्स्ट आगे चलते हैं बढ़ते हैं रोड की तरफ़। तो देखते हैं। ये सिस्टर की जो बेटी है बहुत चुलबुली है बहुत शैतानी करती है बहुत शैतानी करती है। और और अब हम चल दिए हैं आगे और हमने रिक्शा लिया है और हम रिक्शे में बैठे हैं और रिक्शे से ही हम जा, जाएँगे, आगे की ओर बढ़ते रहेंगे। और ये रिक्शा हमने आमेर के किले तक बुक किया है और उसके बाद देखते हैं पहुँचने के बाद में। अभी फ़िलहाल हम रास्ते में चल रहे हैं और यहाँ के सीन देखने में बहुत अच्छे लग रहे हैं। जैसे जैसे हम आगे की तरफ़ बढ़ते जा रहे हैं, बहुत अच्छे सुंदर सीन दिख, देखने को मिल रहे हैं। और कभी ऐसा नहीं हुआ कि बच्चे नहीं खुश हुए। जैसे ही हम अपने साथ बच्चों को लेकर चलते हैं तो बहुत खुश दिखते हैं वो भी बच्चे। और और सिस्टर की बेटी ऐसी चिपकी हुई है कि उसको डर लग रहा है चलने में, हवा लग रही है उसको तो अपनी मम्मा के गले से चिपकी हुई है। ये पहाड़ों के सीन हैं फ्रेंड्स, और हम पास से ही गुजर रहे हैं तो इतना अच्छा लग रहा है, देखने में बहुत अच्छे लग रहे हैं। और कुछ इस तरह के ये किले हैं, ये क्या चीज़ है, अभी बन रहा है, ये भी शुरुआत हुई है तो अच्छे लग रहे हैं देखने में बहुत अच्छा। और साथ में आपको भी शेयर दिखा रही हूँ कि आप लोगों को भी देखने में कैसा लग रहा होगा। आप प्लीज़ कमेंट में बताना कि किस तरह का लग रहा है जयपुर आप लोगों को भी देखने में। तो बने रहिए वीडियो में हमारे लास्ट तक, और आगे के जो सीन हैं और अच्छे आने वाले हैं, बहुत ही सुंदर तरीके से दिखने वाले हैं। और बढ़ रहे हैं अभी हम आमेर के किले की तरफ धीरे धीरे। और अभी हम ये चीज़ यहाँ देखने में इतना मन लग रहा है कि बस देखते ही रहो, देखते ही रहो खड़े होकर, पर हमको देरी हो रही है, हम, हमको किला देखने के लिए तो हम यहाँ खड़े भी नहीं हो सकते देखने के लिए। पर नेक्स्ट टाइम लौटेंगे तो देखेंगे इन सब चीज़ों को। और धीरे धीरे बढ़ रहे हैं हम आगे की तरफ।
और जैसे ही आमेर के किले के नज़दीक हम आते जा रहे थे तो हाथियों के झुंड आना स्टार्ट हो गए थे। और हाथियों को देखकर इतना अच्छा लग रहा था कि बहुत अच्छा और धीरे धीरे चल रहे थे। और हाथियों को भी हमने काफ़ी दिनों के बाद में देखा है वो भी जयपुर के अंदर। और इतना झुंड आते जा रहे थे और जो मितांश है हमारा हर हाथी के साथ बोलता जा रहा, हाथी जी नमस्ते, हाथी जी नमस्ते। तो एक हाथी ने उससे सूंड हिला, हिलाकर नमस्ते बोला और इतना अच्छे प्यारे लग रहे थे, इतने झुंड की झुंड चल रहे थे देखने में और करीब से जो जा रहे थे तो और भी इतना अच्छा लग रहा था हाथी। पहले कभी हम बचपन में देखते थे हाथियों को और उसके बाद में तो आज हमको देखने के जयपुर के अंदर मिले हैं ये हाथी देखने के लिए। और ये पहुँच चुके हैं हम आमेर का किला शुरू यहीं से हो रहा है। ये देखो ऊपर से जो ये किले का है राजा महाराजाओं का रास्ता है ये, जो हम ऊपर के सीनों में जो दिख रहा है ये डिज़ाइनों का सा जैसा। तो यहीं से शुरू हो रहा है हम और अंदर की तरफ़ हम चल रहे हैं आमेर के किले में एंट्री करने के लिए। तो अभी थोड़ा थोड़ा सा दूर है और ये हाथी महाराज हैं। हाँ तो हम रुक चुके हैं और शायद हमको लग रहा है कि यहीं से एंट्री होगी। और देखते हैं कि रिक्शा से उतर कर नीचे आ, कुछ थोड़ी देर पैदल चलना पड़ेगा जहाँ तक और पहुँच गए हम एंट्री गेट पर। तो दोस्तों तो फ्रेंड्स ये एंट्री गेट है और मितांश के पापा तलाश करने गए हैं, मालूम करने गए हैं कि ये कैसे जाना होगा इसके बीच। तो अभी हम थोड़ा ऊपर की तरफ़ चढ़ रहे हैं सीढ़ियों से। और अभी अभी हम हाथी राजा के पास में खड़े हुए हैं और मितांश बड़े प्यार से गौर से देख रहा है, हाथी कान हिला रहा है। और ये सब सीढ़ियाँ हैं, इनको चढ़ना उतरना चढ़ना उतरना। और ये है इधर का साइड, ये तो फ्रेंड्स एंट्री तो हम कर चुके हैं आमेर के किले के अंदर।
पूरा यहाँ से दिखाई दे रहा है।
और जो इसका वीडियो है नेक्स्ट अगले भाग अगले ब्लॉग में दिखाएँगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा।
और।
तो इस ब्लॉग इस ब्लॉग में पूरा नहीं देख पाओगे तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। और बने रहिए इसी तरह हमारे इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए। और नेक्स्ट ब्लॉग के लिए तैयारी नेक्स्ट ब्लॉग में दिखाती हैं पूरा आमेर का किला। तब तक के लिए बाय बाय।